जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। 21 जून पूरे विश्व में योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। योग भारत की देन मानी जाती है। जाहिर सी बात है, जब कोई चीज़ भारत की देन मानी जाती है तो उसको लेकर विवाद ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, ऐसा संभव ही नहीं हो सकता। ऐसे में जब 21 जून के दिन दुनिया भर में अलग अलग जगहों पर योग मन किया जा रहा था और लोग योग दिवस के रूप में उसको सेलिब्रेट कर रहे थे, तब Maldives से कुछ ऐसी खबरें निकलकर सामने आई, साथ ही साथ वीडियोस भी निकलकर सामने आए जो कि आपको ये सोचने मजबूर कर देंगे कि आखिर Maldives सरीका एक छोटा सा देश भारत के खिलाफ क्या इस तरह की चीज़ें कर सकता है, और क्या जो काम Maldives के इन लोगों ने किया है क्या वो वाकई में सही ठहराया जाएगा, या फिर जो उन्होंने नुपुर शर्मा को कहकर ठहराया था क्या उसी मामले में इनको भी बोला जाए कि भैया तुम गलत कर रहे हो। पहले समझ लेते हैं पूरा मामला क्या है। साउथ एशिया के देश Maldives में योग दिवस पर उपद्रव का मामला सामने आया है। 21 जून को आठवें इंटरनेशनल योग दिवस पर दुनिया भर में कार्यक्रम आयोजित किए गए, लेकिन साउथ एशिया के देश Maldives में Islamic कट्टरपंथियों ने उपद्रव कर दिया। हालात ये हुए कि पुलिस को आंसू गैस के गोले छोड़ने पड़े, लाठियां भांजनी पड़ी। इस हंगामे के कुछ वीडियो सोशल मीडिया पर खासे वायरल भी हुए। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर Maldives की राजधानी माले स्थित गोलाहू नेशनल फुटबॉल Stadium में योग सत्र का आयोजन किया गया था। इसे इंडियन कल्चरल सेंटर द्वारा Ministry of Youth and Sports Community Empowerment के सहयोग से आयोजित किया गया था। मंगलवार सुबह करीब साढ़े छह बजे जैसे ही कार्यक्रम शुरू हुआ, उपद्रवियों ने वहां धावा बोल दिया। उपद्रवियों को देखकर वहां योग करने वाले पहुंचे लोग डर कर भागने लगे। Islamic कट्टरपंथियों अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर यहाँ की सरकार द्वारा इस कार्यक्रम की मेजबानी करने से आक्रोशित थे। उन्होंने पहले भी धमकी दी थी। पहले इस आयोजन के लिए रासफन्नू कृत्रिम समुद्र तट की जगह मांगी गई थी। हालांकि माले नगर परिषद ने आयोजन स्थल बदलकर Stadium कर दिया। उपद्रवी हाथ में झंडे लेकर अल्लाहू अकबर के नारे लगा करते हुए Stadium में घुसे और योग कर रहे लोगों को धमकाने लगे। इससे वहां पर भगदड़ मच गई। बाद में उपद्रवियों पर पुलिस ने बल प्रयोग भी किया। बताया जाता है कि जब ये कार्यक्रम चल रहा था तब वहां पर युवा मंत्री अहमद महलूफ अपनी स्पीच दे रहे थे। भारतीय उच्चायुक्त के अलावा युवा मामलों के मंत्रालय और भारतीय उच्चायोग के कई अधिकारी भी मौजूद थे। बता दें कि संयुक्त राष्ट्र मतलब यूएन ने 2014 में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को मान्यता दी थी और घोषणा की थी कि साल के हर 21 जून को यह मनाया जाएगा। दिलचस्प बात यह है कि Maldives उन 170 देशों में शामिल था जिन्होंने इस दिन को मनाने के लिए संयुक्त राष्ट्र के प्रस्ताव को को स्पॉन्सर किया था, मतलब इसके पक्ष में मतदान भी किया था। लेकिन बात वही है ना कि स्थिति को बदलते देर नहीं लगती और आज की डेट में आप खुद ही देख सकते हैं किस प्रकार की स्थिति सामने बन गई है। जो वीडियोस वायरल हो रहे हैं उनमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि अराजक भीड़ को झंडे उखाड़ते और ध्यान में बैठे लोगों को Stadium से खदेड़ते देखा गया है। कुछ अन्य विजुअल्स में Stadium में खाने पीने का सामान उल्टा पड़ा है, टेबल सारी उल्टी पड़ी है, पीछे से जोर जोर से शोर मचाया जा रहा है। पूरी घटना गोलालू Stadium की है। Maldives के राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोली ने ट्विटर पर बताया कि Maldives पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। मामले को गंभीरता से लिया जा रहा है। उन्होंने आश्वासन भी दिया है कि जो भी कोई इस घटना के लिए जिम्मेदार होगा उसे सजा जरूर दी जाएगी। संबंधित मीडिया रिपोर्ट में बताया गया है कि योग कर रहे कुछ लोगों ने Stadium में घुसी भीड़ पर धमकी देने का भी आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि भीड़ ने उनसे फौरन Stadium खाली करने को कह दिया।
लेकिन बाद में पुलिस ने स्थिति को संभाला और आंसू गैस के गोले छोड़कर मामले को कंट्रोल भी किया। बता दें कि योग और ध्यान के ये कार्यक्रम Stadium में साढ़े छह बजे भारतीय सांस्कृतिक केंद्र द्वारा भारत के युवा, खेल और सामुदायिक विकास मंत्रालय के सहयोग से आयोजित किया गया था। कई लोगों ने इसमें भाग भी लिया था, लेकिन भीड़ के उपद्रव की वजह से इसे जारी नहीं किया जा सका। इस इवेंट में कई राजनीतिक सरकारी अधिकारी और मालदीव के मंत्री भी शामिल थे। लेकिन ये जो एक छोटी सी घटना इस छोटे से देश की हुई है, ये आपको एक शांतिप्रिय समुदाय की मानसिकता बताने के लिए पर्याप्त है। और बस इसके आगे अब कुछ कहने को है ही नहीं, क्योंकि तस्वीरें सामने हैं, वीडियो सामने है, सारी बातें सामने हैं। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।